तो ये पहला क्वेश्चन है, हम खुरच सकते हैं, किसको खुरच सकते हैं? ठोस को, द्रव को, या फिर गैस को, या इनमें से कोई नहीं। तो खुरचने का जो गुण होता है द्रव में होगा नहीं, गैस तो होगा नहीं, तो क्या होगा? ठोस, यानी ऑप्शन आपका ये सही है। क्लियर। दूसरा देखिए, हम बहुत अधिक संपीड़ित कर सकते हैं, किसको अधिक संपीड़ित कर सकते हैं? गैस को। ठीक है, गैस को, यानी ऑप्शन आपका ये गैस को आप कर सकते हैं ये। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है, डॉट डॉट का आयतन निश्चित होता है, आकार नहीं। तो किस पदार्थ का आयतन निश्चित होता है? तो आयतन निश्चित होता है किसका? द्रव का। मतलब द्रव का आयतन निश्चित होता है लेकिन आकार निश्चित नहीं होता। इसको जिस पात्र में रखा जाएगा उसी का आकार धारण कर लेगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि बर्फ का गलनांक जीरो डिग्री लिया गया है, तो जीरो डिग्री सेल्सियस पैमाने पर है, किस पर? सेल्सियस पैमाने पर है, यानी ऑप्शन आपका ये सही है। आकार व आयतन निश्चित नहीं होता, आपको ये बताना है कि कौन से पदार्थ का आकार और आयतन निश्चित नहीं होता, तो गैस का आकार और आयतन निश्चित नहीं होता है। रसोई घर में प्रयोग किया जाता है, तो रसोई घर में एलपीजी यानी लिक्विड पेट्रोलियम गैस प्रयोग किया जाता है। ठीक है, ये ये आ गया। वाहनों में प्रयोग की जाती है, तो वाहनों में क्या प्रयोग किया जाता है? वाहनों में जो प्रयोग करने वाला पदार्थ है ईंधन के रूप में वह है सीएनजी। ठीक है, बर्फ का गलनांक कितना होता है? तो बर्फ का जो गलनांक है दो सौ तिहत्तर केल्विन पर गल जाता है। जल का क्वथनांक कितना होता है? देखिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें जीरो डिग्री सेल्सियस, दो सौ तिहत्तर केल्विन, दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस और तीन सौ तिहत्तर केल्विन। तो देखिए आपको दिया गया है, तो आप जानते हैं कि जल का क्वथनांक कितना होता है, सौ डिग्री सेल्सियस होता है। तो इसमें केल्विन में जब पूछा पूछा जा रहा है तो इसमें सौ जोड़ देंगे तो दो सौ तिहत्तर से में सौ जोड़ देंगे तो तीन सौ तिहत्तर केल्विन, यानी डी ऑप्शन आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, गर्मियों में घड़े का जल निम्नलिखित प्रक्रमों में से किसके कारण ठंडा हो जाता है? किसके कारण? वाष्पन के कारण। ये ऑप्शन आपका सही है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। निम्न में कौन द्रव्य नहीं है? कांच, लकड़ी, प्रकाश, दूध। तो इसमें जो द्रव्य नहीं है वो क्या है आपका? प्रकाश। अनिश्चित आकार वाले पदार्थ कहलाते हैं जिनका आकार अनिश्चित होता है। कौन से हैं आकार के अनिश्चित? द्रव और गैस दोनों। ठीक है, ये है। निम्नलिखित में से किसकी आकृति और आयतन दोनों अनिश्चित होते हैं? तो गैस का, यानी वायु की आकृति और आयतन दोनों अनिश्चित होते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है, द्रव्य की कौन सी अवस्था सदैव विद्युत की सुचालक होती है? <coughs> तो द्रव्य की कौन सी अवस्था सदैव विद्युत की सुचालक होती है? तो वह है प्लाज्मा अवस्था। कौन सी? अगला क्वेश्चन है कि पदार्थ के अणुओं के मध्य की दूरी होती है। तो पदार्थ के अणुओं के मध्य की दूरी ठोस में न्यूनतम होती है, ठोस में सबसे कम होती है, क्योंकि ये बहुत पास पास होते हैं ना। अगला क्वेश्चन है, द्रव्य की गैसीय अवस्था होती है। तो द्रव्य की जो गैसीय अवस्था होती है अधिकतम गतिज ऊर्जा में होती है। ये अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है? ठोस में अंतराणविक अवकाश द्रव एवं गैस की अपेक्षा अधिक होते हैं। द्रव में ठोस के अपेक्षा अंतराणविक अवकाश कम होता है। ये, ये, ये लेकिन इसमें देखिए ठोस में अंतराणविक अवकाश द्रव की गैस की तुलना में सबसे कम होता है, तो ये आपका सही है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि किसी गैस के अणुओं की औसत गतिज ऊर्जा होती है। किसी गैस के अणुओं की औसत गतिज ऊर्जा होती है इसी पदार्थ के द्रव के अणुओं से अधिक, ये आपका सही है। अगला क्वेश्चन आ गया आपका, क्वेश्चन है कि द्रव को गर्म करने पर उसके कण, तो जब द्रव को गर्म किया जाएगा तो उसके कण और दूर दूर हो जाएंगे, ठीक है, पास पास आ जाएंगे ये तो बात बिल्कुल नहीं, क्या हो जाएगा, दूर दूर आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है कि किसी ठोस को उसके गलनांक पर गर्म करने पर क्या होता है? जब गलनांक पर गर्म करेंगे तो तापमान में वृद्धि नहीं होती है, ठीक है, ये आपका सही है। अगला क्वेश्चन है जिस ताप पर, अगला देखें, ये जिस ताप पर द्रव का वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है उस ताप को क्या कहते हैं? उस ताप को कहते हैं क्वथनांक। क्या कहते हैं? क्वथनांक। अगला क्वेश्चन, किस, किसी ताप पर गर्म किए बिना द्रव के सतह के अणुओं के धीरे धीरे वायु में मिलने की क्रिया को क्या कहते हैं? तो वायु में मिलने की क्रिया को कहते हैं वाष्पन। जमने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? ठीक है, जो जमना है, जमने की प्रक्रिया कहते हैं अंतरा अवकाश कम होता है। जमने की प्रक्रिया में अंतरावकाश कम होता है। ऊर्ध्वपातन द्वारा शुद्ध किया जाता है। ऊर्ध्वपातन द्वारा किसको शुद्ध किया जाता है? नौसादर को। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि जब पानी में नमक मिलाते हैं तो इसके क्वथनांक पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो जब पानी में क्वथनांक जब पानी में नमक मिलाते हैं तो इसके क्वथनांक बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जल को जीरो डिग्री सेल्सियस से सौ डिग्री सेल्सियस तक गर्म करने पर जल का आयतन पहले घटेगा या फिर बढ़ेगा फिर घटेगा या धीरे धीरे घटेगा, कौन सा इसमें सही है आपका? तो पहले घटेगा फिर बढ़ेगा, यानी ये ऑप्शन आपका सही है। संघनन क्या है, ये पूछ रहा है संघनन क्या है। तो संघनन में क्या होता है कि वाष्प, देखिए जो संघनन होता है, संघनन में वाष्प का द्रव में परिवर्तन संघनन कहलाता है। तो ये ऑप्शन आपका सही है। निम्नलिखित में से ऊर्ध्वपातज पदार्थ नहीं है, तो ऊर्ध्वपातज जो पदार्थ है वह नहीं है कौन? सोडियम क्लोराइड, ये नहीं है, ठीक है, क्लियर। चलिए वाहनों में ईंधन के रूप में प्रयोग की जाने वाली संपीड़ित प्राकृतिक गैस, कंबशन नेचुरल जो गैस है यानी सीएनजी का पूर्ण रूप क्या होता है? तो पूर्ण रूप से कंप्रेस्ड नेचुरल गैस होती है ये, ठीक है, कंप्रेस्ड होती है, संपीड़ित होती है। सीएनजी में मुख्य रूप से कौन सी गैस होती है, ये आपको बताना है कि सीएनजी में कौन सी गैस होती है। तो इसमें कौन सी गैस होती है ये, ठीक है। अगला कह रहा है कि एलपीजी का पूरा नाम क्या है? तो एलपीजी का जो पूरा नाम है वह है लिक्विड पेट्रोलियम गैस। क्या है? लिक्विड पेट्रोलियम गैस, यानी है आपका बी सही है। क्लियर। अगला क्वेश्चन है, देखिए एनसीईआरटी के बेस पर है कि निम्न कणों के बीच सबसे कम आकर्षण बल किस में होता है? तो सबसे कम आकर्षण बल किस में होगा? वो होगा गैस में। क्लियर, गैस में सबसे कम होता है। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि किसी ठोस का सीधे, किसी ठोस का सीधे गैस अवस्था में तब्दील होना यानी बदलना क्या कहलाता है? ऊर्ध्वपातन कहलाता है। ठीक है, क्या कहलाता है? ऊर्ध्वपातन। फिर ऊर्ध्वपातज पदार्थ कौन कौन से हैं इसमें? अमोनियम क्लोराइड, नेफ्थलीन, दोनों, तो ये दोनों है आपके। ठीक है। शुष्क बर्फ है कौन? आपको बताना है कि शुष्क बर्फ कौन है, तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड है। कणों के मध्य सबसे कम स्थान किसमें होता है? तो कणों के मध्य में सबसे कम स्थान ठोस में होगा। ठीक है, क्योंकि वो भाई वो आप, आप आपस में बंधे रहते हैं। अगला है पदार्थ के कणों के मध्य स्थान होता है, पदार्थ के कणों के बीच में गतिज ऊर्जा होती है, ये सब प्रक्रिया होती है, यह सब ये आपके सही है। निम्न में पदार्थ नहीं है, तो इसमें पूछ रहा है कि कौन पदार्थ इसमें नहीं है आपका? हवा, गंध, शीतल पेय, सर्दी। तो सर्दी गर्मी ये नहीं है आपका, कोई पदार्थ नहीं है।
अगला क्वेश्चन आ गया आपके स्क्रीन पर, ये रहा, डॉट डॉट तरल कहलाते हैं। ठीक है, तरल कौन कहलाते हैं? तो द्रव एवं गैस क्या कहलाते हैं? तरल कहलाते हैं। जल वाष्प में भंडारित ऊष्मा है, जल वाष्प में भंडारित ऊष्मा है किसकी? गुप्त ऊष्मा की। निम्नलिखित में से कौन सा द्रव्य नहीं है? ये पूछ रहा है क्वेश्चन, कौन द्रव्य नहीं है? रेत, बादल, तो ये है आपका ध्वनि, ये सही है। पंचतत्व में शामिल नहीं है विचार, क्या तत्व शामिल नहीं है? क्षिति जल पावक गगन समीरा और पंचतत्व से बना शरीरा। तो पंचतत्व में शामिल कौन सी चीज नहीं है? वो है आपका थिंकिंग पावर यानी विचार। निम्नलिखित में से कौन अन्य से भिन्न है? तो अन्य से भिन्न है आपका तापमान जोल। अगला क्वेश्चन कर रहा है कि पदार्थ के संबंध में, ये क्वेश्चन है कि पदार्थ के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? तो पदार्थ के संबंध में आपका जो असत्य कथन है ये है आपका पदार्थ के कणों के बीच कोई बल कार्य नहीं करता। ठीक है, तो ये असत्य है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन आपको बताने हैं। तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को उच्च ताप पर संग्रहित किया जाता है, ये आपका असत्य है, ये सही है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ ऊर्ध्वपातन की क्रिया नहीं दर्शाता है? ऊर्ध्वपातन की जो क्रिया है वह नहीं दर्शाएगा कौन? एसीटोन। वाष्पीकरण की प्रक्रिया किन कारकों पर निर्भर करती है? तो वो निर्भर करती है आर्द्रता, तापमान और पृष्ठतल, यानी सभी पर निर्भर करती है। पानी से भरे मिट्टी के घड़े की बाहरी सतह पर जल के अणुओं का प्रकट होना किस घटना का संदेह है? तो यह वाष्पीकरण का है। किसका? वाष्पीकरण का।
फ़ारेनहाइट और सेल्सियस पैमाने के ताप में परस्पर संबंध होता है, तो वो कौन सा है संबंध? वह है आपका F equal to nine by five zero degree Celsius, oh sorry degree Celsius plus twenty five, ये थर्टी थ्री थर्टी टू, ये आपका एक समीकरण है फ़ारेनहाइट से किसमें, डिग्री सेल्सियस है, डिग्री सेल्सियस हो तो उसको फ़ारेनहाइट में बदलने का, ठीक है, ये आपको याद रखना होगा सदा। अणुओं की गतिज ऊर्जा का बढ़ता हुआ क्रम क्या है? तो अणुओं की गतिज ऊर्जा का बढ़ता हुआ जो क्रम है वह है ये ठोस, फिर द्रव, फिर उसके बाद में गैस, ठीक है। तो इसका ऐसा ही है। प्रेशर कुकर में दाल शीघ्रता से पक जाती है, इसका कारण क्या है कि दाब बढ़ने से जल के क्वथनांक अधिक हो जाते हैं, ठीक है। तो ये है आपका ये, ठीक है। तो ये आपके क्वेश्चन हो गए। आपको जितने भी क्वेश्चन इसमें आए हैं उसमें आप बताइए कि हमको इतने क्वेश्चन आ रहे हैं, और अब फिर मिलते हैं हम आपको अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।